Hi guys, this is Perwez Rahmani and now you are watching City Classes. और जैसा कि आपको पता है, आज हम पहले रिवीजन करेंगे वो यूनिट जो हमने कल पढ़ाई थी, कंटिन्यू क्लासेस होगा बीएड फर्स्ट ईयर का। इसके पहले जूम आईडी 8270290205 है और उसका पासवर्ड 5 कैपिटल डब्ल्यू जी कैपिटल बी के एम है, इसे नोट कर लें। और जो बच्चे अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं वो फ़ौरन जुड़ जाएं, क्योंकि क्लास स्टार्ट हो चुकी है और क्लास का टाइम हो चुका है। जैसा कि आपको पता है 30 अप्रैल को 9:30 बजे, जो कि 29 अप्रैल को भी 9:30 बजे क्लास चली थी, उसी में पहले हम रिवीजन यूनिट 3 का करेंगे, जिसके बारे में आपको पता है कि कल हमने बताया था आपको कि टेक्नोलॉजी क्या है। Technology is a sort of knowledge और skill used for employing and controlling factors which in turn output और output of product and services, यानी जो सर्विसेज हम दे सकते हैं, जो आउटपुट हम दे सकते हैं, उन सारे फैक्टर्स के बारे में बात की जाती है। इसमें हमने नवाचार लाने के लिए, यानी कि role of education in bringing innovation, innovation के लिए जो चीज़ों को, जिन चीज़ों के बारे में मैंने बात करी थी वो आपको याद ही होगी, चूँकि एक रोज़ पहले की क्लास है, कल की क्लास है। इसमें हमने 8 पॉइंट रखे थे: रुचिपूर्ण शिक्षा, विचार की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ठीक है, उसके बाद शिक्षा में सकारात्मक व्यवहार का प्रयोग, शिक्षा में योग का समावेश, प्रश्न उत्तर विधि का भी उपयोग, समा-, सामाजिक सहभागिता, ठीक है, इसके बाद अधिकार एवं कर्तव्यों का ज्ञान, शिक्षा का सार्वभौमिकता, ये सारे बिंदु थे। इसके बाद हमने बात किया था कि जो डेवलपमेंट होता है, जो इनोवेशन होता है, वो फ्यूचर डिस्ट्रप्टिव प्रोजेक्ट के तौर पे होता है, क्योंकि एग्जिस्टिंग ओल्ड एग्जिबिशन जो मान्यताएं हैं उसके आधार पर जो प्रयोग हम कर चुके हैं उसके आधार पर हम बहुत आगे डेवलप नहीं कर सकते हैं। इसीलिए हमने उसके कई एग्जाम्पल लिए थे, जैसे टीवी का एग्जाम्पल भी लिया था, रेडियो का एग्जाम्पल भी लिया था, है ना, जो ऑन स्क्रीन आपने देखा भी है ना। तो बहुत तरह की चीज़ों के बारे में हमने डिस्कशन किया है जो कि आपको कल वाले इस टॉपिक में है। और आज का जो टॉपिक है हमारा आईसीटी के बारे में है, ICT based technology learning approaches in school, जिसमें इंट्रोडक्शन है, उसके मीनिंग है, ठीक है, लर्निंग के मीनिंग है, और उनको मल्टीमीडिया अप्रोच उनके अंदर कैसे आएगा वो है, उस मल्टीमीडिया सिस्टम क्या है उसके बारे में, उसकी टेक्निक क्या है उसके बारे में, मीनिंग ऑफ ई लर्निंग के बारे में जानकारी लेंगे हम। इसके बाद मोड ऑफ ई लर्निंग क्या होगा, ठीक है, अप्रेजल ऑफ ई लर्निंग क्या होगा, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन क्या होता है, इंटरेक्टिव व्हाइट बोर्ड यानी कि I W B in short, इसको शॉर्ट में हम I W B कहते हैं, ये क्या होता है, ठीक है, वेब पेज के बारे में जानेंगे हम, ठीक है, ऑनलाइन डिस्कशन फोरम क्या होता है, ठीक है, सी एम आई के बारे में जानेंगे, मतलब, मतलब क्या है, कंप्यूटर मैनेज इंस्ट्रक्शंस ये क्या है, जिसको हमने सी ए आई में जाना, वही सी ए आई ही असल Student Centred अप्रोच क्या होता है, उसके अंदर प्रोजेक्ट मेथड और एक्टिविटी मेथड का क्या इस्तेमाल है, इसके बारे में जानेंगे। जानेंगे इसके इंट्रोडक्शन को, जानेंगे इसके मीनिंग ऑफ प्रोजेक्ट मेथडोलॉजी को जानेंगे, जानेंगे प्रोजेक्ट अप्रोच के बारे में भी, ठीक है। Features of project method, classification of project method, principle of project method, ये सारी चीज़ें अलग अलग पॉइंट हैं, लेकिन इनको मैं समझाऊंगा। बाकी चीज़ों के लिए मैंने इसका नोट्स लगा दिया, वो आप देख सकते हैं। हाँ, नोट्स इंग्लिश में है, लेकिन मैं इसको हिंदी में सारी चीज़ों को समझाऊंगा। तो मैं बात कर रहा हूँ Student Centred अप्रोच के बारे में सबसे पहले, ठीक है। Student Centred अप्रोच का मतलब होता है जिसके सेंटर में स्टूडेंट को रखा जाए। जैसे कि सी बी सी एस सिस्टम भी एक Student Centred अप्रोच का ही हिस्सा है, जिसके बारे में आपने जाना होगा। आपको क्रेडिट सिस्टम जब से जोड़ा गया बीएड कोर्स के अंदर, तो वो सी बी सी एस सिस्टम है। उसके ज़रिए क्या होता है कि स्टूडेंट को इतना एलिजिबिलिटी दिया जाता है कि वो स्टूडेंट कहीं भी रह करके स्टडी कर सकता है, जिस क्रेडिट को पढ़ना चाहे, जिस एक सब्जेक्ट को पढ़ना चाहे उसे पढ़े, और बाद के टाइम में अगर उसको लगता है कि वो उसका इंटरेस्ट ऑफ सब्जेक्ट नहीं रहा तो वो आगे फर्दर अपनी कोर्स को पूरा करने के लिए उससे हट सकता है और नया कोर्स वहाँ पे अडॉप्ट कर सकता है। ये सारी चीज़, लेकिन इसमें क्या होता है, टीचर सेंटर्ड नहीं है ये, ये Student Centred अप्रोच है, ठीक है। तो इसके बारे में भी हम अगर देखते हैं तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कंप्यूटर आईसीटी ख़ास तौर पे Student Centred अप्रोच का एक बहुत अहम हिस्सा है, जिसमें प्रोजेक्ट बनाया जा सकता है, जिसमें बच्चों का इंटरेस्ट होता है, बच्चे उसको समझ पाते हैं, ठीक है। Student Centred अप्रोच के अंदर जो अहम स्पेसिफिकेशन है, जो अहम फीचर्स है, वो क्या है, लर्निंग बाय डूइंग, मतलब बच्चे प्रोजेक्ट करते हैं और प्रोजेक्ट करते हुए उन चीज़ों को सीखते हैं, मतलब करके उस चीज़ों को सीखने की जो कला है वो स्टूडेंट अप्रोच कंसर्न मेथड में आ जाती है। दूसरा, इफेक्टिव लर्निंग होता है, क्योंकि वो खुद कर रहा होता है, उसके हर एक्सपेक्टेशंस को वो देख रहा होता है। कई एक बार क्या होता है कि आप थ्योरी पढ़ लेते हैं, लेकिन जब करना होता है तो आप कर नहीं पाते हैं। तो बच्चा यहाँ कर रहा है, करने में क्या होता है, उसके इफेक्ट को जानता है, अच्छे बुरे चीज़ को जानता है, जो उसको नहीं हो पा रहा है उसको पूछता है, तो कहीं ना कहीं उस, उसको वो करके ही छोड़ता है, ठीक है ना। इसके बाद क्या होता है, चॉइस ऑफ द प्रोजेक्ट, मतलब ये नहीं कि हम उस पर थोप देते हैं, प्रोजेक्ट वो बाय चॉइस लेता है, ठीक है ना, बाय प्रेशर नहीं लेता है। वो बच्चों के चॉइस पे प्रोजेक्ट डिसाइड होता है। प्रोजेक्ट का एक ग्रुप दिया जाता है, कई ग्रुप होते हैं और कई तरह के प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसमें आ, उनको एक जो उनका स्पेसिफिक प्रोजेक्ट है जिसमें उनका मोटिव, जिसमें उनका मोटो दिखे उनको या उन, उनका इंटरेस्ट जगे, तो वो, वो उनको दिया जाता है। फिर क्या होता है, टीचर अब फैसिलिटेटर, टीचर क्या करता है उसमें हेल्पफुल करता है, हर जगह हेल्पफुल होता है, जहाँ भी उसको ज़रूरत पड़ जाए, जब भी मदद पड़े। उसके अलावा ये मेथड उनके लिए इंटरेस्टिंग इसलिए होता है।
वो इसको या तो सिंगल करता है अगर उस तरह का प्रोजेक्ट है तो, नहीं तो ग्रुप प्रोजेक्ट मिलता है उनको और ग्रुप प्रोजेक्ट के तौर पे उसे पूरा करता है। और उनको जो भी प्रॉब्लम आने वाली होती है, जो वास्तविक प्रॉब्लम है जो उनको आएगी, प्रॉब्लमेटिक इन नेचर, जो स्वाभाविक रूप से उनको आ सकती है, वो उनको दिख जाता है और उनको वो सॉर्ट आउट कर लेता है हेल्प से अपने ग्रुप के, टीचर के और जो भी उनके ग्रुप के हिस्से हैं उनके ज़रिए से। तो ये उनके लिए आसान होता है। इससे क्या होता है, पर्पसफुल एंड लाइफ लाइक होता है, मतलब वो उसको पसंद करता है और अपने पर्पस के अकॉर्डिंग उस चीज़ को पूरा कर पाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, generates logic and analytical thinking. और जब इस चीज़ को वो कर लेता है तो करने में बहुत तरह के, कई बार क्या होता है कि वो अपने लॉजिक से उस काम को करता है। एक थ्योरी लिखा हुआ है, उस पैटर्न पे चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं वो अपने हिसाब से उसको मॉडिफाई करके देखता है। कई एक बार क्या होता है, वो नए अप्रोच को डेवलप कर पाता है इसमें। इसीलिए कहा जाता है generates logical and analytical thinking, मतलब एक नए तरह की सोच उनके अंदर डेवलप होती है। रेजोनेंस पावर उसमें बढ़ता है। प्रोजेक्ट का जो प्रिंसिपल होता है वो दरअसल क्या होता है कि एक्टिविटी बेस्ड होता है। तो एक्टिविटी बेस्ड जब भी कोई वर्क बच्चों को दिया जाता है तो उसमें बच्चों का तो सबसे पहले इंटरेस्ट होता है। टीचर क्या करता है या जो उसका इंचार्ज है वो उसको प्रॉब्लम सेंटर्ड ले जाता है और उसको सॉर्ट आउट करवाता है। तो इससे उसको प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की आदत पड़ जाती है। प्रिंसिपल्स होते हैं वो कहीं ना कहीं रियलिटी बेस्ड होते हैं, क्योंकि वो कर चुका होता है उसको, उनको अपने हिसाब से उस प्रिंसिपल को फॉलो करने की पूरी फ्रीडम होती है और उसकी यूटिलिटी वो करना इसलिए जानता है क्योंकि उसका प्रिंसिपल वो जान रहा होता है। डेवलपमेंट भी कर पाने के लिए वो बहुत तरह के प्रिंसिपल को जान पाता है, चूँकि उसने उसको खुद से किया होता है, ठीक है। और इसका जो टीचिंग प्रोसीजर होता है, जो पढ़ाने का तरीका होता है, वो आइडेंटिफाई द प्रोजेक्ट, मतलब सबसे पहले प्रोजेक्ट को आइडेंटिफाई करना होता है इसके अंदर। दूसरी अहम चीज़ ये है कि स्टूडेंट्स की चॉइस बेस्ड ये चीज़ होता है। ये बहुत बड़ी चीज़ ये है कि स्टूडेंट चॉइस बेस्ड होता है, ठीक है। प्लानिंग जो भी होती है वो स्टेप वाइज स्टेप होती है, मतलब पूरे ग्रुप को एक स्टेप में बांट दिया जाता है अलग अलग स्टेप्स के अंदर, तब वो काम होता है, तब जाके वो एग्जीक्यूटिंग तक पहुंचता है, मतलब फाइनल होता है। उसके बाद उसका एवेल्युएशन होता है, मतलब फाइनलाइज करते हैं। प्रोजेक्ट होता है तो इसका एक रिकॉर्ड तैयार होता है, चाहे वो स्कूल के पास हो या कॉलेज के पास हो या बच्चों के पास हो। तो इसलिए क्या होता है, इस तरीके से उन बच्चों को एक नेम और फेम आता है, जिसकी वजह से बच्चे उस काम को और ज़्यादा दिल लगा के करते हैं। देखा गया है, ऐसा पाया गया है कि प्रोजेक्ट मेथड का जो एडवांटेज है बहुत ज़्यादा है। इससे लर्निंग क्या होती है, बहुत बेटर होती है, इफेक्टिव होती है और इसमें रिटेंशन होता है, मतलब बच्चे इसको आगे तक सीख पाते हैं। पर मतलब ये नहीं कि पढ़ के याद कर लिया, समझ गए, फिर बाद में भूल गए, नहीं, उन्होंने चूँकि किया है तो उनको इस चीज़ की प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है। स्टूडेंट का चूँकि पार्टिसिपेशन होता है स्टूडेंट का पूरी तरह से, तो इस वजह से वो उस चीज़ को अच्छे से जानकर समझ करके उस काम को करते हैं, उनका इंटरेस्ट भी इसके अंदर शामिल होता है। That's why an interesting methodology you can say it. And socialise based होता है, क्योंकि जो भी एक्सपेरिमेंट करवाया जाता है वो सोसाइटी के को नुकसान न पहुंचाए इस चीज़ को देख करके किया जाता है। जो भी एक्सपेरिमेंट करवाया जाता है बच्चों को, प्रोजेक्ट दिया जाता है, उससे कहीं ना कहीं सोसाइटी का एक नक्शा हमारे सामने आता है, एक ग्राफ सामने आता है, चाहे वो पॉवर्टी लाइन को लेकर के अगर एसएसटी पेपर है तो, या अगर साइंटिफिक पेपर है तो कुछ हम एक खोज करते हैं। जैसे अगर आलू से करंट को कैसे फॉलो करना है वो बच्चे सीख पाते हैं, अगर साइंस है तो, एसएसटी है तो एक मान के चलिए वो सर्वे करना सीख पाते हैं, बच्चे छोटे लेवल पे ही उन चीज़ों को सीख पाते हैं। बहुत अहम बात है। तो में क्या आता है, blend of authority, responsibility and accountability पैदा होती है। मतलब बच्चों को रिस्पॉन्स लेना, बच्चों के अंदर किसी चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट करने का एक चैलेंज उनके अंदर आता है, वो डेवलप करते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस उनके अंदर आता है, उनके अंदर डेवलपिंग स्किल्स पैदा होती हैं और स्किल्स को कैसे प्लानिंग किया जाए वो उनके अंदर पैदा होती है। लाइवली एटमॉस्फेयर में चूँकि वो अपने हिसाब से अपने प्रोजेक्ट को चूज़ कर रहे होते हैं, उनको लग पाता है वो इस काम को कर पाएंगे या नहीं, तो उस हिसाब से वो काम करते हैं। उनको लगता है ये जो उन्होंने उन्होंने खुद चूज़ किया होता है तो उनको लगता है हम पूरा नहीं करेंगे तो हमारी डिग्निटी के ऊपर पड़ेगा, तो डिग्निटी ऑफ वर्क समझ करके उस काम को वो करते हैं। तो ये सारे एडवांटेजेस हैं जो उनको मिलते हैं। इससे क्या होता है कि कुछ लिमिटेशंस भी है इसकी, ठीक है, ज़्यादा तो बेनिफिट्स ही है इसका, कुछ लिमिटेशंस भी है इसके। ऐसे मैंने इसको नोट्स में लिख दिया जो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे भी आ रहा है। लिमिटेशन क्या है या इसकी कमियां क्या है या इसका ड्रॉबैक्स क्या है, ठीक है, या इसके दोष क्या है। जैसे कि लिमिटेड टीचेबल टॉपिक, ये वैसा टॉपिक होता है जिसमें पढ़ाना नहीं पड़ता है, चूँकि करवा रहे हैं बच्चों से सारे काम, तो थ्योरी कहीं ना कहीं बच्चों का उतना स्ट्रांग इसमें नहीं होता, वो बच्चे उस काम को कर लेते हैं, है ना, तो उनके पास ये सैद्धांतिक रूप में ये नहीं होता है, बल्कि उस काम को कर पाने की क्षमता उनमें होती है। टाइम कंज्यूम्पशन लगता है, वजह क्या होती है, चूँकि टीचर तो सिर्फ पढ़ा के थ्योरी लिखा के चला जाएगा अगर पढ़ाना है तो, लेकिन चूँकि उनको करना है, have to do it anyhow, तो उनको काफ़ी टाइम लग जाता है, तो ये टाइम कंज्यूमिंग है। इसका क्या होता है, हेट्रोजेनस ग्रुप, क्योंकि इसमें एक बच्चा एक ग्रुप नहीं बना सकता है। जब ग्रुप तैयार होता है तो इसमें क्या होता है, कई लोग होते हैं, सबकी सोच अलग होती है, सबके व्यूज़ अलग होती है, सबका मेंटालिटी डेवलपमेंट अलग होता है। तो इस वजह से इस काम में पहले जैसा मैंने कहा कि टाइम ज़्यादा कंज्यूम होता है, लेकिन सभी के माइंड को रीड करते हुए काम करना होता है, तो थोड़ा हेट्रोजेनस ग्रुप के अंदर उनको जाना होता है, ठीक है। होमोजेनस ग्रुप नहीं होता है। कई बार क्या होता है कि लैक ऑफ क्वालिटी, मतलब ये कि एक ग्रुप के अंदर लोगों ने किया, कई बच्चे तो बहुत अच्छे से सीख पाए, कई बच्चों ने सीखा ही नहीं, बल्कि एक ग्रुप के अंदर पैचअप होकर के वो बस अपने काम को कर लिया। लेकिन अगर थ्योरी होता तो शायद वो याद करते, तो कहीं ना कहीं थ्योरी में ये है कि सभी बच्चों को कम ही हो लेकिन होता है डेवलपमेंट सबका है। यहाँ पे ग्रुप में कोई थोड़ा बचना चाहता है, कटना चाहता है, तो ग्रुप के साथ जो उनके कलीग्स हैं वो उस काम को कर लेते हैं, लेकिन वो पीछे रह जाता है, पिछड़ जाता है, तो लैक ऑफ क्वालिटी उनके अंदर आ जाती है। कई बार ऐसा देखा गया है।
ठीक है। और क्या होता है कि इसके अंदर चूँकि टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, जैसे मैंने पहले भी कहा, और प्रोजेक्ट मेथड जब बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा तो उसको बार बार रिपीटेशन नहीं करवा सकते, तो इसलिए कहीं ना कहीं अंडर एक्विजिशन ऑफ नॉलेज भी आ जाता है कई एक बार, ऐसा देखने को मिलता है। Difficult to pin point the individual contribution, किसी एक को पूरे का क्रेडिट नहीं दिया जा सकता, चूँकि एक ग्रुप मिलके इस प्रोजेक्ट को कर रहा है तो जो भी क्रेडिट मिलता है सबका होता है। अगर चेक अगर चेक कोई बच्चा ऐसे बहुत मेहनत किया है तो इंडिविजुअली वो इसका ग्रेडिंग नहीं ले पाता है, इवेल्युएशन एक बच्चे का कर पाना पॉसिबल नहीं होता है, तो ये चीज़ है। लेकिन लैक ऑफ न्यूनेस भी आ जाता है कई एक बार, अगर एक बच्चा सेपरेटली उस काम को करता है या अगर पढ़ने के बाद बाय इंटरेस्ट वो खुद से घर पे करता है तो वो उसके अंदर पूरा उसका न्यूनेस उसके अंदर आता है, है ना, एक नई चीज़ जानता वो। लेकिन यहाँ ग्रुप में क्या होता है, कुछ जाना सब जाना, हालाँकि सबने जाना, लेकिन कोई एक के ऊपर पूरा क्रेडिबिलिटी नहीं होती है और वो सारी चीज़ों को नए तरीके से नहीं जान पाता, चूँकि सब अलग अलग चीज़ों को कर रहे होते हैं। ये इसका ओरिजिनल कंसेप्ट है, ठीक है। ICT based technology learning approach की बात करेंगे स्कूल लेवल पर, तो उसमें कई चीज़ें हमारे सामने आती हैं टीचिंग लर्निंग से रिलेटेड। इसमें कई अच्छी चीज़ क्या है कि मल्टीमीडिया अप्रोच हमको देखने को मिलता है। मल्टीमीडिया अप्रोच अपने आप में कितना सोफिस्टिकेटेड फील्ड है जो बच्चों का इंटेंशन अपनी तरफ खींच लेता है, जिसकी वजह से इसका एडवांटेजेस बच्चों को ज़्यादा मिल पाता है। लिमिटेशंस तो है इसमें भी, हर चीज़ों के साथ लिमिटेशन है, लेकिन कहीं ना कहीं इसका अप्रोच बेनिफिशियरी ज़्यादा होता है, ठीक है, और बेनिफिटेड ज़्यादा होता है बच्चों के लिए। अगर ई लर्निंग की बात करें तो ई लर्निंग हमने पहले अलग क्लास में भी बताया था, जैसा कि आप लोग को याद होगा। ई लर्निंग के बारे में बताया था। ई लर्निंग क्या होता है कि दूरस्थ शिक्षा प्रणाली में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है, लेकिन ई लर्निंग आज हर सिस्टम में एडप्ट कर दिया गया है, ऑनलाइन एजुकेशन हर जगह जोड़ दिया गया है। मोड्स ऑफ ई लर्निंग की बात करते हैं तो मोड ऑफ ई लर्निंग के बारे में हम देखेंगे अभी, अप्रेजल ऑफ ई लर्निंग के बारे में देखेंगे, ठीक है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के बारे में देखेंगे। और I W B क्या होता है आपको, इंटरैक्टिव वाइट बोर्ड, मतलब वाइट बोर्ड को भी आईसीटी से जोड़ दिया गया है आज स्मार्ट क्लास के ज़रिए से। उसमें बच्चों को क्या होता है, चीज़ों को एक बेहतरीन फिगर के साथ पूरा करके दिखाया जाता है, ठीक है, एक्टिविटी बेस्ड क्लास उनको मिल जाता है, जिसकी वजह से उनका इंटरेस्ट वहाँ पे बन जाता है। और कंप्यूटर मैनेज इंस्ट्रक्शन से फुलफिल होता है वो, कंप्यूटर मैनेज इंस्ट्रक्शन मतलब सी एम आई, इससे फुलफिल होता है। दूसरी तरफ हमने बात किया था कल ही, आपको याद होगा सी ए आई के बारे में, मतलब कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शन या कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन, इससे वो पूरी तरह से लैस होता है, जिसकी वजह से बच्चों का इंटरेस्ट वहाँ पे कई गुना ज़्यादा हो जाता है और उनका अप्रोच पर ध्यान ज़्यादा जाता है क्लास में उन चीज़ों को देख करके। अगर वो थ्योरी से पढ़ना होता है तो उस तरीके से ध्यान नहीं देता, लेकिन चूँकि उनको पूरा इस पर ध्यान देना होता है कंप्यूटर सिस्टम के ज़रिए से, स्मार्ट क्लासेस के ज़रिए से चीज़ों को करके दिखाया जाता है, एक्टिविटी बेस्ड होता है, इस वजह से बच्चों का इंटरेस्ट होता है, ठीक है ना।
अभी जैसा कि मैंने बोर्ड पे आपको दिखाया, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ठीक है, कि अभी इनोवेशन को लेकर के कई लेटेस्ट जानकारी अभी आ रही है। जैसे कि अभी मैं आपसे बात करूँ तो जेट पैक इंटरनेशनल, ये वन लाख डॉलर इस पर खर्च पड़ेगा और ये असेंबल करके बनाया जा सकता है, बन रहा है, इसको बनाया गया है, जो जिसके अंदर H two O two gas डाली जाएगी और यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड, और ये 250 फीट ऊपर अबव द ग्राउंड, ज़मीन से ऊपर तक जा सकता है 77 मील पर आवर की स्पीड से। और ये बिल्कुल एक बैग की तरह से होगा जिसको कोई भी पीठ पे लाद सकता है। दूसरा एरोफैक्स है, ये एक काफ़ी स्पीडर बाइक है जो 45 मील पर आवर के स्पीड से चलेगी, जिस पे पचासी हज़ार डॉलर का खर्च आएगा। यूएस आर्मी के लिए बनाया जा रहा है आयरन सूट, जिस पे किसी बम बारूद किसी चीज़ का कोई असर ही नहीं होगा। बात करें थ्री डी प्रिंटिंग का, तो थ्री डी प्रिंटर्स को लेकर के भी कई तरह के खुलासे हो रहे हैं। जैसे अभी जो थ्री डी प्रिंटर्स बनाया जा रहा है, जो मैन्युफैक्चर हो रहा है, जिसमें जो क्या करेगा कि किसी भी तरह के काम को करने के लिए, हैवी एक्सरसाइज को करने के लिए काफ़ी है, और ये बारह सौ यूरो खर्च से होगा। और ये यहाँ तक कि इसके इफेक्ट से फूड सिस्टम तक को ज़ीरॉक्स करके निकाला जा सकता है, अपने हिसाब से अपने मनचाहे कलर के अंदर फूड का कलर चेंज किया जा सकता है, समझ रहे। और स्टोर डॉट जो थर्टी सेकेंड में जो काफ़ी फास्ट चार्जिंग बैटरी चार्जर है, एक बार इसको जोड़ दिया जाए तो तीस सेकेंड के अंदर में चालीस डिवाइसेस को एक साथ चार्ज कर सकता है। ये कोरिया ने बनाया है, कोरिया बना रहा है, ठीक है। और इलेक्ट्रिक बाइक जो आमतौर पे जानी जाती है कम स्पीड के लिए, लेकिन नहीं, काफ़ी हाईली स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और जीपीएस ट्रैकिंग के साथ इलेक्ट्रिक बाइक आ रही है। और EVE, E V E EVE, electrical smart electrical gadget है, जिसका इस्तेमाल किया जाएगा कि आप एक जगह पे रह के, आपकी ऑफिस हो, ऑफिस में है या घर पे है या किसी भी एक जगह है, आप सारी ही स्मार्ट डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं उस स्विच के ज़रिए से। अब मैं बात कर रहा हूँ जैसे कि अभी मेरे साथ मैं देख पा रहा हूँ अभी स्क्रीन पर पिंकी कुमारी, प्रभास कुमार, राजन, विक्रम ठाकुर, गैलेक्सी जे सेवन, ये कौन है, माला कुमारी, राकेश रंजन, इसके बाद राजीव कुमार मांझी, इसके बाद <clears throat> विक्रम ठाकुर हैं, ठीक है, ये सभी जुड़ चुके हैं। इसके बाद हम बात कर रहे हैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की, ठीक है। तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन क्या होता है? पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन किसी भी इंफॉर्मेशन को पिक्चर या ग्राफ के माध्यम से दर्शाने का एक तरीका है, ठीक है। और ये थ्री डायमेंशनल व्यू जैसा दिखता है वैसा बनाया जाता है, ठीक है ना। इसको बनाने में टाइम तो काफ़ी लगता है, लेकिन काफ़ी ये बेहतरीन होता है बन जाने के बाद एक बार ये।
Kumari roll twenty four, Prabhas Ranjan roll nineteen, Richa Kumari, Vikram Thakur roll forty five. ये किसका है? One F D F D M, पता नहीं क्या क्या है, देख लीजिए, सही कर लीजिए नाम को। और ये गैलेक्सी जे सेवन प्राइम, ये भी देखिए, माला कुमारी, राजीव कुमार माझी, राकेश रंजन, रीता कुमारी रोल एटी टू, श्वेता गुप्ता और सीता कुमार रोल सिक्सटी नाइन, ये सभी लोग ज्वाइन हो चुके हैं। मनोज कुमार शर्मा, प्रभास रंजन, राजन झा, इसका Sumati Jha roll number two, five W G B K M. अच्छा, अंकित मिश्रा भी जुड़ चुके हैं, अंकिता झा जुड़ चुकी हैं, अविनाश कुमार रोल नंबर तो सब लोग जुड़ चुके हैं अभी तक और ये क्लासेस चालू है। तो आप लोग देख पा रहे हैं, जैसा कि मैं अभी आपको कुछ एक्सेल स्प्रेडशीट या प्रेजेंटेशन की तरफ ले जाना चाहूँगा। उसके लिए मैंने कई बॉक्स इसमें दे दिए हैं, आप देख सकते हैं इसके अंदर कई सारे बॉक्स हैं। अच्छा, जो जानकी, जूही, कंचन शर्मा, केशव कल्याण, उसका खुशबू झा, कोमल, माला कुमारी, मनोज कुमार यादव, सभी लोग जुड़ चुके हैं। अंकित मिश्रा ये भी जुड़ चुके हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि कई तरह के बॉक्स हैं जिसको आप देख सकते हैं और उस पर एक एक मेनू को समझाया गया है, ठीक है। सबसे पहले रूलर बार के पास आप देख सकते हैं, रूलर बार के पास जो ये बॉक्स आता है उसमें जो लिखा हुआ है उसमें उसमें आप क्या क्या देख पा रहे हैं, सारे ही तरह के ऑप्शंस हैं जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, है ना। सुमति, रविंद्र कुमार, जूही, सीता कुमारी, है ना। तो आप में से किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो सवाल पूछ सकते हैं। मैंने कई टाइटल बॉक्स दिए हैं जिसको आप देख सकते हैं, ये कुछ एक्सेल के लिए हैं, कुछ एम एस वर्ड के लिए हैं, है ना। तो इस तरीके से सब पे कुछ कुछ स्पेशल बटन्स हैं जिनका इस्तेमाल होता है, जैसे कि कुछ फॉन्ट के लिए होता है, कुछ अलाइनमेंट सेट करने के लिए होता है, ठीक है। कुछ वर्ड के टाइप, बहुत तरह के वर्ड्स के फॉन्ट का इस्तेमाल करने के लिए होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। मनोज मनोज कुमार शर्मा, पिंकी कुमारी ट्वेंटी फोर, ऋचा कुमारी, है ना, खुशबू झा। कोई क्वेश्चन है तो आप लोग भी कर सकते हैं, ठीक है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को समझेंगे, ठीक है, जिसको स्प्रेडशीट अंग्रेजी में कहा जाता है। इसमें होता क्या है कि कोई भी इंफॉर्मेशन होती है उसको पिक्चर के माध्यम से या ग्राफ के ज़रिए से या कई बार ऑडियो वीडियो बना करके, ऑडियो विजुअल वीडियो बना करके उसको समझाया जाता है, ठीक है। क्या प्रियंका कुमारी कोई क्वेश्चन है या अंकिता झा कोई क्वेश्चन है, जूही झा, ठीक है, रीता कुमारी। हम आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप में से किसी के भी कोई क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं बीच में, ठीक है। मनोज कुमार यादव, ठीक है, कंचन शर्मा, ठीक है, अविनाश कुमार, मनोज कुमार, प्रभास, ठीक है। किसी का भी कोई क्वेश्चन है, अंकित मिश्रा, अभिषेक कुमार, ठीक है ना, तो आप पूछ सकते हैं। अंकिता झा, ये कौन है, Curie Gargi, Galaxy J seven, Priya Raj, ठीक है, प्रियंका कुमारी, प्रिया राज आपका भी कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकती हैं, ठीक है। कि उसके बाद माला कुमारी, तो चलिए हम चल रहे हैं अभी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की तरफ। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो होता है इसमें थ्री डायमेंशनल फिगर या वीडियोस बना करके एक पेपर के ऊपर थ्री डी फिगर बनाना बहुत आसान नहीं होता है, लेकिन उसको बनाया जाता है, ठीक है। उससे उन चीज़ों को देख सकते हैं। प्रियाराज कोई क्वेश्चन है? विक्रम ठाकुर, प्रभास रंजन, कोई क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। सोनाली सोना, कोई क्वेश्चन नहीं है, चलिए ठीक है। इसके बाद हम बात करें, चलो श्वेता गुप्ता कोई क्वेश्चन है, ऋचा कुमारी, शिवम कुमार झा, शिवम कुमार आपका कोई क्वेश्चन है तो आप भी सवाल कर सकते हैं। हमने कई तरह के बॉक्स इसमें दिए हैं, आप उसको देख सकते हैं। बॉक्स पे कई सारे मेनू बने हुए हैं, उसके ज़रिए से हम कई स्पेशल फंक्शन यूज़ करते हैं। बार के ऊपर जब ये मेनू आता है तो उसको जब हम क्लिक करते हैं उसमें होम है, इंसर्ट है, डिज़ाइन है, एनिमेशन है, स्लाइड शो है, रिव्यू है, व्यू है, ठीक है, होम टैब है, डिज़ाइन टैब है, ये सारे तरह के ऑप्शंस आते हैं जिसको आप देख सकते हैं। वो मैंने इसमें आपको लगा दिए हैं, ठीक है। अगर उस उसके बारे में भी उसमें दिया हुआ है। वैसे प्रेजेंटेशन इसमें बहुत ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है। Cut, copy, paste, format, printing ये सब करना बहुत आसान है। डुप्लीकेट करना करना होता है, कहीं से कॉपी पेस्ट कर दिया, ठीक है, पेस्ट स्पेशल करना होता है, स्लाइड करना होता है, ये सारे चीज़ होम टैब के अंदर आ जाते हैं। तो इनका भी इस्तेमाल हम करते हैं जो कि रूलर बार पे रहता है। आदित्य 94, गौरव कुमार, उसके बाद सुमिता झा, ठीक है। आप सभी के किसी के भी कोई क्वेश्चन हैं, कल वाले क्लास में से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो भी कर सकते हैं। कल हमने बात किया था कि मतलब इनोवेशन क्या है, इनोवेशन के बारे में डिस्कशन किया था और उसको आज हमने फर्दर एक्सप्लेन किया, रिवीजन भी हो गया और इस तरीके से आज आपका EPC-03 ख़त्म हो जाता है। इसमें कुछ बच नहीं रहा है, लेकिन अब आप रिव्यू कीजिए, रिवीजन कीजिए, जो कोई क्वेश्चन आता है कहीं से भी वो आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है। इसमें आ, हम फॉन्ट को बोल्ड करना हो, इटैलिक करना हो, अंडरलाइन करना हो, स्ट्राइक मार्क देना हो या टेक्स्ट शैडो देना हो, कैरेक्टर स्पेसिंग बनाना हो, यानी कि दो वर्ड के बीच में एक स्पेस देना हो, गैप देना हो, या दो लाइन के बीच में गैप देना हो, तो ये सारी चीज़ों के लिए ऑप्शन आता है, वो हम दे सकते हैं। और अब आप ये देख सकते हैं मीडिया का स्पेशली आईसीटी के अंदर अगर बात किया जाए तो इसका मीनिंग सिर्फ एम एम से मल्टीमीडिया नहीं लेते हैं, बल्कि मल्टीमीडिया का मतलब मोर देन वन या many more, okay, many more. और मीडिया से मतलब है टू कम्युनिकेट, यानी कि all in one solution you can say. तो इसके लिए डेफिनेशन हमने यहाँ पे लिखा है, आप देख सकते हैं कि combination of text, graphics, sound, animation, audio, video, audio visual, any computer और any other electronic devices, they must have to be integrate to other one, next one, many one, सबके साथ उसको हम कर सकते हैं। इसको हम टाइप्स में बांटे अगर हम, तो ये दो टाइप से बांटा जा सकता है, एक इंटरेक्टिव होता है, दूसरा नॉन इंटरेक्टिव होता है। इंटरेक्टिव में क्या होता है कि जिसके अंदर इनपुट आउटपुट दोनों ही चीज़ ऑप्शन में मिलते हैं, जैसे कि वीडियो गेम्स वगैरह आते हैं, बच्चे लोगों को देखे होंगे आप खेलते। क्या हुआ, इंटरेक्टिव टाइप है। और दूसरा जो होता है वो नॉन इंटरेक्टिव है। इसमें क्या होता है, ट्यूटोरियल बेस्ड वर्क होता है। जैसे कि कोई कंपनी अपने एम्प्लॉय से मीटिंग करने के लिए यूज़ करे, या फिर मान के चले कोई इंस्टीट्यूट, कोई कॉलेज, कोई कोई एक मदरसा, कोई एक कोई भी अदारा वो अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए क्लास यूज़ कर रहा हो, तो एक लिमिटेड उनका यूज़ हो जाता है, ठीक है। तो ये नॉन इंटरेक्टिव होता है। यूजेस क्या है कि लर्निंग प्रोसेस के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। आप देख सकते हैं जो ग्राफ यहाँ पे दिखाया जा रहा है, जिसमें कंटेंट एक सर्किल के अंदर है, दूसरे में पेडागोजी और तीसरे में एजुकेशनल टेक्नोलॉजी है। सबके बीच में जो एक चीज़ आ रहा है वो मल्टी, कहने का मतलब कि मल्टीमीडिया क्या होता है, वो सब चीज़ों के सराउंडिंग में, हर चीज़ों से जुड़ा हुआ है। आज के दौर में मल्टीमीडिया आईसीटी के अंदर इतना ज़्यादा यूज़ हो रहा है कि उसके बिना किसी अदर सब्जेक्ट के बारे में भी डिटेल्स या डिस्क्राइब कर पाना या ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाना लगभग असंभव जैसा है। इसलिए हमको टेक्नोलॉजी के साथ रहना होगा और आईसीटी में मल्टीमीडिया का पूरा पूरा यूज़ है। अच्छा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें।